नमस्कार दोस्तों, इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं फंडामेंटल ऑफ मल्टीमीडिया। जी हाँ, PGDCA फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत आने वाले सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ मल्टीमीडिया के बारे में। सबसे पहले एक आवश्यक जानकारी, यदि आप ये नोट्स लेना चाहते हैं तो नोट्स लेने की प्रोसेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक वीडियो की लिंक दी गई है आपको, जिसको देखकर आप जानकारी आपको मिलेगी कि किस प्रकार से आप नोट्स को ले सकते हैं, क्योंकि जो इंस्टा मोजो की लिंक है उसके माध्यम से पेमेंट करने में कुछ लोगों को दिक्कत आती है, क्योंकि वहां पर यूपीआई का ऑप्शन इंस्टा मोजो की तरफ से नहीं दिया गया है। इस कारण से आसान तरीका हमने कर दिया है जिसमें आपको कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज देने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और आसानी से आप यूपीआई के माध्यम से भी पेमेंट करके इस नोट्स को आप अपने व्हाट्सएप में डायरेक्ट ले सकते हैं। क्या प्रोसेस है, वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में उसको देखिएगा, वहां से आपको जानकारी लग जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video fundamental of multimedia PGDCA first semester के अंतर्गत। सबसे पहले यूनिट वन की बात कर लेते हैं। अब चूंकि ये पूरा ओवरऑल मल्टीमीडिया पर आधारित है, नाम ही है फंडामेंटल ऑफ मल्टीमीडिया, तो मल्टीमीडिया की परिभाषा और अवधारणा क्या होती है उसके बारे में बात करेंगे सबसे पहले कि होता क्या है मल्टीमीडिया। उसके बाद बात करें मल्टीमीडिया के विभिन्न कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से तत्व होते हैं उसके जिनसे मिलकर मल्टीमीडिया बनता है, उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा मल्टीमीडिया कंपोनेंट टेक्स्ट के फॉन्ट से संबंधित ऑप्शन को समझाइए। तो जो सबसे पहला है मल्टीमीडिया के अंतर्गत बहुत सारे अलग-अलग एलिमेंट होते हैं, जैसे कि टेक्स्ट होता है, वीडियो होता है, ऑडियो होता है, एनिमेशन होता है। उनमें से एक टेक्स्ट है, तो टेक्स्ट में फॉन्ट के बारे में क्या होता है उसको समझाना है। आरटीएफ, एचटीएमएल टेक्स्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट लिंकिंग, एम्बेडिंग कॉन्सेप्ट क्या होता है, इसको समझाइए। मुख्य प्रश्न, महत्वपूर्ण प्रश्न, मल्टीमीडिया का बेसिक कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए। इससे रिलेटेड जो आंसर वाला एक वीडियो है वो आपको चैनल पर मिल जाएगा, जिससे आप इनको देख पाएंगे कि किस प्रकार से मल्टीमीडिया से संबंधित जो बेसिक जानकारी है उसमें बताई गई है। ठीक है, यूनिट टू की बात करें तो ये साउंड यानी कि ऑडियो से रिलेटेड है। तो साउंड क्या है, मोनो और स्टीरियो साउंड में अंतर बताइए, ये प्रश्न आता है साउंड से रिलेटेड। ठीक, ये भी एक ऑब्जेक्ट है किसके अंतर्गत का, मल्टीमीडिया के, जैसे टेक्स्ट है वैसे ही साउंड है। फिर एनालॉग वर्सेस डिजिटल साउंड क्या होता है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको जरूर पढ़ के जाइएगा। मिडी के बारे में कई बार पूछा गया तो मिडी जरूर पढ़ के जाइएगा। साउंड एडिटिंग और mixing three D software, three D sound software क्या होते हैं, इसको जरूर तैयार कर लीजिएगा। यूनिट थर्ड से बात करें तो सबसे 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 इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है वेक्टर और रास्टर ग्राफिक्स क्या होता है। चूंकि ये ग्राफिक्स पर आधारित प्रश्न है, ग्राफिक्स पे आधारित यूनिट है, इसलिए सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न इसका आता है वेक्टर और रास्टर ग्राफिक्स के बारे में समझाइए। इसके अलावा मल्टीमीडिया में ग्राफिक्स का महत्व क्या होता है ये भी समझाइए। फाइल फॉर्मेट क्या है, विभिन्न ग्राफिक्स फाइल फॉर्मेट को समझाइए। ठीक है, तो ये हो गया यूनिट थर्ड से तीन महत्वपूर्ण प्रश्न। यूनिट फोर्थ की बात करें, वीडियो क्या है, वीडियो सिग्नल कितने प्रकार के होते हैं, एनालॉग वीडियो और डिजिटल वीडियो क्या होता है उसको समझाइए। इसके अलावा ब्रॉडकास्ट वीडियो स्टैंडर्ड को समझाइए। ठीक है, वीडियो फाइल फॉर्मेट, जैसे कि अभी हमने यहां पर देखा था फाइल फॉर्मेट क्या होता है, ग्राफिक्स फाइल फॉर्मेट की बात की रही थी। अभी वैसे ही यूनिट फोर्थ में वीडियो फाइल फॉर्मेट क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर कौन-कौन से होते हैं उसके बारे में समझाइए। इसी प्रकार से यूनिट फिफ्थ की अगर बात करें तो यहां पर मुख्य रूप से वर्चुअल रियलिटी के बारे में बात की गई है। वर्चुअल रियलिटी क्या है, हेड माउंटेड डिस्प्ले क्या होता है, इसके अलावा केव क्या होता है और ऑथरिंग टूल से आप क्या समझते हैं। तो ये मल्टीमीडिया का फ्यूचर है। मल्टीमीडिया जैसे आज के समय में हम बात करते हैं मुख्य रूप से टेक्स्ट के बारे में, ऑडियो के बारे में, वीडियो के बारे में, एनिमेशन के बारे में, ग्राफिक्स के बारे में। फ्यूचर की अगर बात करें तो एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, वर्चुअल रियलिटी हो गया, इस प्रकार के टॉपिक जो है आगे आने वाले समय में इसमें आएंगे। तो उसी से रिलेटेड जानकारी इसमें दी है। वर्चुअल रियलिटी क्या होता है, हेड माउंटेड डिस्प्ले क्या है, केव क्या होता है, ऑथरिंग टूल्स क्या होते हैं, ये चार महत्वपूर्ण प्रश्न यूनिट फिफ्थ से। तो इसी प्रकार से PGDCA first sem fundamental of multimedia के पूरे इंपॉर्टेंट प्रश्न आज के वीडियो में हमने देखे हैं। और भी इससे रिलेटेड जो और सब्जेक्ट हैं उसके वीडियो आपको मिलेंगे जल्द ही चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही नोट्स यदि लेना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो की, वहां से आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से नोट्स आपको मिलेंगे।